कि मैं थोड़ा से दीरे नुम्ने चाहर है रिपाड कर दो है कि है वर्यूबर में कम टू माइ चैनल में परताब सब बढ़िया होंगे और अभी तो वासा गला खराब है तो हम अभी तो रिसेप्शन पर बैठें चाही पी रहे मसाला चाही और इस वक्त सुबह के सारे 8 बजर है और आज भी हमारा प्लान है कंट्री साइड गुनने का है हम कल तो ओल स्वीट गए थे लेकिन आज हमने थोड़ा सा आगे जाना है आइलेंड वाइलेंड जो है वहां पर वह एक्स्प्लोर करना है तो बस सब मिलते हैं थोड़ी देर बाद मिलते हैं तो भी हम एक लोकल अब यहां का दाइवान की शॉब है लोकल धाबय। राबय के तो यहां पर अभी सोया मिल्क ओधर किया है थंडा सोया मिल्क और और तो हड़ चग्ए थानदा उन दे का इन्डे का पिछ है और ये कह ऐसे साथ झालग का यहां के साब से सोया मिलक को यह जो नहीं होते हैं हमारे फैन कि यहां के फैन है और यह अंडे की सब दो लेकिन खाने का है तोड़ा इशू है इंडियों के लिए है लेकिन बाकियों का पता नहीं अगर आप पोर्क वगारा खाते तो अब तो बहुत अच्छा है चांदी है लेकिन अगर नहीं खाते हैं तो सोचना पड़ेगा अभी हमने एक लाइट हाउस आना है इस वक्यारा बस सामने से मिलेगी कल भी हमने यहीं से बस ली थी तो बस अब निकल रहे हैं तो यहां से चलते हैं देखते हैं कौन-कौन से तो सर्विस सेंट्र लग रहा है और यह यूएफो तो जापान में भी देखा होगा आपने कि यह दवाई की दुकाने साथ है कॉटन लेनी है कि यह मेडिसिन स्टोर सारी दवाईया रखी है हुआ हम तो कॉटन दोन रहे हैं तो यह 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 आगे भी जपान में कामा जाएगा ते पूछ लो कित्ते हैं तो हमस् अब है है फुर्टी इस स्माल वट में कि यह महां हुआ है वह यह पिर एक्सेठोव करेंग अज हुम फिर करेंगे रुप्री तो हम हम हमार अटव लाष्टए यह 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 से लिए यह यह जितने भी नेक्टिरल साइड पहाड वहाड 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 मों आप्स्रॉर करेंग और उसके बाद हम निकलेंगे यहां से सिटी में ताइपई सिटी जाएंगे तो फिर वहां देखेंगे कि वहां सिटी कैसी है सिटी लाइफ भी देख लेंगे अभी तो यह थोड़ा कंट्री साइड पड़ता है कि इस वक्त बहुत अच्छी दूप है लेकिन बारा मजे बारिश होने का वह है फॉरकस्त है लेकिन ना हो तो जादा अच्छा है हम तो भाई शॉर्स में आए जूते भी नहीं पहने आज मैंने क्योंकि कल मेरे जूते की लिए होगे ते बारिश में यह यहां के सिगनल है जंग लगी हुई है तो जैसे कि मैंने बताया ने कि यहां पेना ज्यादा तर जो है वह पुरानी बिल्डिंग है बहुत जादा काईवान में तो तो सही है कुछ हट पक लगता भी है कि विंटेग है तो यह बिल्डिंग का कलर अच्छा है तो सिगनल चालू हो गया है तो है अच्छे डान सटरे कोई फंक्र चिन चल्ला है कि अज़ तोड़ा बस का इशू है यार भी तक हमें बस नहीं जाने के लिए कि अज़ थोड़ा बस का इशू है अभी तक हमें बस नहीं मिली जाने के लिए कि ढून रहें बस में ने तो पता लगया कि मेरे कहल से सामने से ट्रेंग जाएगी कि अज़िए गूमता है ना इससे पता लगता कौन सी बस कहां आ रही है यह नहीं पूरा घुमाने वाला लगाएं तो अभी हम जा रहे हैं बिद्धू केप पार्क पहले लाइट हाउस का सोचा था लेकिन देखेंगे शायद हम आगे लाइट हाउस भी चले जाएं क्योंकि दूर है काफी वह और यह पूरा समंदर का अरिया है मतलब समंदर का जो सड़क होती है सड़क तो बहुत अच्छ है तो अभी हमने सामने जाना है यह व्यू है पूरा समंदर यह मुझे जापान में एक जगे थी फूजी सावा उसका सेम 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 है मतलब जो लोकेशन है और बस यह है नीचे यह स्कूल है लाल रंग का पाकी सही है एक दम क्लियर आस्मान है अभी हमने लाइट हाउस जाना था लाइट हाउस एक्चुली वहां पर बहुत दूर है लेकिन पता नहीं जा पाएंगे कि नहीं अभी हम फिलाल यहीं से जाएंगे सीधा और यह को झाल बहुत दूर है लाइट है लाइट है लाइट है लाइट है कि अब है कि अब हुआ है लाइट है अब लुक्त का तो भाई कुछ नहीं कह सकते हैं अब बहुत ज्यादा है समढ़ ता आगे निकल गया और मैं अब धी धीर धीर आरों बहुत सुकून बरी जगे है है लेकिन हमें यह सोचाता है कि हम ताइवान जाएंगे इधर गुमेंगे इधर गुमेंगे लेकिन पहले दो दिन तो हम सिर्फ पहाड़ीयों में निकाल रहे हैं कि है उसका अपना मजा है उसका अपना स्वाद है कि सीडियां उतरना तो चलो आसान है चड़ने में थोड़ा सा दिक्कत है समर्थ में भी शॉट्स मैंने भी शॉट्स मैंने हैं हाँ मज़ा आगया है कि चलो किस दे फोटो वीडियो निकाला जा रहा है देखा जा रहा है कि गोपरो 6 जाद अच्छा है या आइफोन 14 प्रो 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 मैक्स तो यहां से अभी तक का जो व्यू है वह बहुत ही जबरदस्त है यह दो को सामने है लहरों की अवाज आ रह है कि अब यहां से यह रस्ता गया है यहां से सीधा उस तरफ उदर भी हम जाएंगे हमने लाइट हाउस एक्स्प्लोर करना है लाइट हास दूणना है नीचे भी देखेंगा अगर नीचे जाने का कोई रस्ता मिले तो लेकिन बहुत सुरज जगे है भी मजब आ गया स्वाद आ गया वहां पे कुछ लोग हैं पांच-छे लोग देखेंगे मुझे गोपरो में शायद ना है क्योंकि वह क्या कहते हैं मिक्स हो रहे हैं ब्लेंड हो रहे हैं उसमें पत्थरों में वहाई ने ड्रोन उडा दिया है और यह ड्रोन बहुत उपर जा चुका है मैं आपको टोपी उतार दी और बहुत पसीना आ रहा है अब एक काम करते हैं बस अब कैमरा निकालता हूं कुछ लैंड्सकेप वगारा फोटोस कीशता हूं और हाँ अगर आपको लैंड्सकेप फोटोस वगारा खरीद नहीं है डिजिटल कॉपी तो मैं लिंक दे दूँगा आप उस वेबसाइट से खरीच सकते हैं अब हम जो लोकेशन पे ना इसका नाम है बित्थू और यह जो सामने है ना रेड कलर और वाइट कलर से यह है बित्थू एलिमेंटरी स्कूल मैं भी सोचता है काश स्कूल भी हाँ हमारा भी होता है से पहाड़ों के पास समंदर के पास तो जब टीचर पनिश्मेंट में खड़ा करती पीछे की तरफ तो मजब होता ता यह व्यूज अच्छे आते तो भाई अब हम नीचे उतरने का टाइम आ गया और यह देखो क्या जगे और बादल गरज रहें तो बारिश की पूरी उमीद है लेकिन अब हम यहां से नीचे उतर रहें तो आई होप ऐसी जगे हम पहुचेंगे जहां पर हमें बस मिलें तो फिर हम दूसरी लोकेशन जा किया था अभी 300 मीटर रह गया अभी तो मजा इसलिए आ रहा है थोड़ा सा क्योंकि सिर्फ नीचे उतरना है पहले कहता उपर चांड़ना था उतरना था चांड़ना था तब थोड़ा सा सही लग रहा है और उमस उमस बहुत जाद है बादल तो गरज रहें लेकिन अभी त सब्सक्राइब तो जाता लाए है अभी तो मैंने बोला था जो गरशते वह बरसते नहीं और बरस गया तो ज्यादा लंबानी पर सोड़ा सा डिस्तंस रहे गया सौ मीटर का फिर हम यह इस कॉलोणी में आ जाएंगे तो यहां कोई शैड वगरा देखते है वैसे तो चाता ह है मारे पस लेकिन फिर भी प्यास लग रही है बहुत टेज पानी जो लाए थे वह खतम हो गया है तो अब सब चलते है यह है यह एंड ट्रेल का आप कि अजयए यह विए पुलिस लिखावा है यह थे जूदाइब तो डाशा अलाग सही है पुलिस लिकावा है तो बस हम जा रहे हमें वॉक करना थोड़ा सा में रोट पर आने के लिए उसके बाद ही हमें वो मिलेगा बस मिलेगी पिलाल तो पानी ठीक लग रहा है यह पता नहीं किता गहरा होगा काफी गहरा होगा शायद अब क्या होगा बारी स्टार्ट हो गई न तो एक अंटी खड़ी थी पीछे दर्वाजे पे तो हमने उनके न दर्वाजे दुकान के पीछे न लिखा वा था कुछ कोल्डरिंग बनी वी थी है तो हमने का भाई हमें कोल्डरिंग लेनी है तो बारिश होने लगी तो उस अब सिर कहने लगी कि तुम्हें काम करो दुकान के अंदर से आजया है तो फिर हम दुकान के अंदर से गए वैसे यूज्वली कोई स्टेंजर को लाता नहीं है लेकर हो सकता है उन्होंने मेरा मास तुम चहरा देखके मुझे अलाव कर दिया और समर्थ को भी तो फिर हम दुकान के अंदर से गए और बहार आए पिर वहां पर हमने यह लिया वह पोकारी यह पोकारी सुईट ऐसे गुलुकोस जैसा लगता है तेस अच्छा होता है इसका और प्यास भी बुच जाती है कि अगल शुआ है सब्जी वाला है कि सब्जी वाला है बैंगन वागन बिल्ले में काबेश तैसे अब यह मैं तो जारे है एलिफेंट ट्रंफ देखने बढ़ा चुली वह क्या है वह पहाड है जो इलिफेंट जैसा दिकता है है हम भी जड़ा जाके देखें कि वह सच में ऐसा दिखता है या यह सी आर्चे सी आर्च अच्छा है कि वहीं समुंदर पर छोटा सा पहार टाइप का है किया टेक्निकल जाना में कि एक तरफ यह है कि थोड़ा सा कुड़ा अगरा और इसके जड़ सामने एक मंदिर है कि मंदिर से लग रहा है कि वह समर्थ जा रहा है कि अधर पीछे पहाड के विपर बादल आ चुके हैं कि पहले वहीं पर थे उसी पहाड़ पे अब हम नीचे आ गया अब हम इधर सामने अब लगना है वह यह जूई यह जूई यह हैं जुई फटा गए तो यह तो यह पांट पर ट्रेल पीड़ को हम तो है यह जोटा शामने रहे लेकिन मंदिर के बाहर खाना भी मिल रहा है यह नहीं समझाया अग्दम मंदिर के बाहर पानी के पास आगे बहुत सारी बोट है अब कुछ लोग तो मुझे मचवारे लग रहें कुछ लोग वह है वुट्रिप के लगए कि जो पानी में जाके वह करेंगे एक्स्प्लोर करेंगे गोता लगाएंगे उस वैसा मुझे लग रहा है फिलाग पूरा लाएं पूरी दुकान लाएं नार्यल तो बहुत सारे हैं यह लग रहा है लोगों ने फेके हैं पीके है जो पैसे दे दो अंकल को समंदर के पास आगे लेकिन वह रॉक नहीं मिला हो सकता आगे होगा थोड़ा सा पैर पी चल गए है कि काफी ऊपर आगे यह फांते हूं अभी तक जेगे मिली नहीं वह जो को सामने बादल बनी जा रहे हैं अब आज आ रही है लेकिन बारिश हो नहीं रही है तो अब बस गोप्रों में नहीं आईगी तो अब बस उपर दा रहे हैं थोड़ी कीचेंगे उपर दा की कीचेंगे तो फाइनली हम आ गए एलिफंट मांटेन पर यहां से देखना की दिखता कैसा है कैसे दिख रहा है उसने दिख रहा है रोमें तो ही देख रहे हैं यह ऐसे देखते हैं यह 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 ज़िए जो तो हमने फोटो देखी थी किसी की वो तो कोई बंदा ऊपर था उसने खीचाई थी यहां पर तो सिक्यूर्टी गार्ड है वो जाने देगा नहीं और यह रखो यहां से क्या व्यू आ रहा है वाव जबर्दस व्यू है है हम वहां से एकदम वह एकदम उधर से चड़के तो बस वही सब डिसकेशन चलने लगा अपना गुमने के लिए बढ़िया जागे अच्छा है सब्सक्राइब नहीं पता है लेकिन अच्छा रिफंड भी होता है पूल रिफंड भी होता है लेकिन मेडिकल कौन देता है कंपनी देती है यहां की खुद लेते अब लोग इतना कश्ट कर रहे है वह उदर देखो कि अच्छा रिफंड भी होता है कि आपको यह जो जगे है यह पूरी जगे समंदर और ताइवान में कहीं आपको यह उमीद थी कि आपको पार्ले जी मिलेगा नहीं कि आप लोगों के बड़ा दन्यवाद कि एक इतिफाक है मैं भी लाय था थोड़ा बहुत लाय तर समान मैंने का जगे है और लगेज में लगेज में लगेज में जगे है तो ले चलते तो मैंने का पहले मने सोचा फ्लाइट में खाएंगे फ्लाइट इतनी लंबी थी नहीं फ्लाइट में थोड़ा खाना मिल गया है तो इस पेर भाई यह समार्थ फिर पारलेगी कि क्या फिलिग है हमने तो घर वाई जापार में तो बहुत काया है तो बाई जैसे कि आप देख स मैंने समर्द बैठा है और इधर कमलेश भाई बैठा है तो बस यही बताना था आप लोग को कि मैंने यह बोगी रेंट पे लिए कुछ टाइम के लिए और अभी पूरे रस्ता ही खाली रहेगी जब तक हम अपनी मन्जिल पहुंचनी जाते हैं बताए कि भाई यह जुगा